गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय हिंद। आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम 1 दिसंबर 2021 के सभी best current affairs question complete करेंगे विस्तृत व्याख्या के साथ। चलिए तो शुरू करते हैं लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में चर्चा में रहा नंदा शिल्प निम्न में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा सी, जम्मू कश्मीर से संबंधित है नंदा शिल्प। हाल ही में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने दो नए प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत एक विशेष पायलट परियोजना के तहत कश्मीर के नंदा शिल्प का पुनरुद्धार किया जाएगा। तो PMKVY के एक घटक के तौर पर रिकॉग्नाइजेशन ऑफ पेरियर लर्निंग के तहत कश्मीर के कारीगरों और बुनकरों के कौशल विकास करना है। इसका उद्देश्य कश्मीर के पारंपरिक नंदा शिल्प को बढ़ावा देने और संरक्षित करने के लिए स्थानीय बुनकरों और कारीगरों को रिकॉग्नाइजेशन ऑफ पेरियर लर्निंग, मूल्यांकन और परमाणु के माध्यम से उनकी उत्पादकता को बढ़ाना है। नंदा शिल्प क्या है, इसके बारे में हमें पता होना चाहिए। नंदा शिल्प सामान्य बुनाई प्रक्रिया की बजाय भेड़ के ऊन से बना एक गलीचा है। नंदा एक स्थानीय शब्द है जिसका उपयोग उन ऊन की मोटे किस्म से बने पारंपरिक फेल्टेड फुल फ्लावर कवरिंग्स के लिए किया जाता है। नंदा मूल शब्द नमता अर्थात ऊनी सामान के लिए संस्कृत शब्द से बना है। नंदा बनाने का अभ्यास कई संस्कृतियों में एक शिल्प के तौर पर किया जाता है, विशेष रूप से एशियाई देशों में जैसे ईरान, भारत और अफगानिस्तान में। कश्मीर में श्रीनगर और राजस्थान में टोंक भारत में नमदा बनाने वाले दो प्रमुख केंद्र हैं। तो ये दोनों ही आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहे globally important agriculture heritage system निम्न में से किस संगठन से संबंधित है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा डी, खाद्य और कृषि संगठन से संबंधित है। खाद्य और कृषि संगठन संयुक्त राष्ट्र के एक विशेष एजेंसी है जो भूखमरी को खत्म करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों का नेतृत्व करती है। इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई थी और इसीलिए 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस भी हम मनाते हैं। इसलिए क्या मनाते हैं? खाद्य सुरक्षा दिवस। इसका मुख्यालय आपको कहाँ मिलेगा फाओ का? तो इसका मुख्यालय मिलेगा आपको रोम, इटली में। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष इसकी सहयोगी संस्थाएं हैं। फाओ एक महत्वपूर्ण पहले कौन-कौन से चल रही हैं? तो दो इंपॉर्टेंट है, globally important agriculture heritage system, दूसरा है खाद्य और कृषि के लिए पादप अनुवांशिकी अनुसंधान पर अंतर्राष्ट्रीय संधि। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने हाल ही में भारत द्वारा प्रायोजित 70 से अधिक देशों द्वारा समर्थित एक प्रस्ताव को अपनाया है। इसके अंतर्गत 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया गया है। ओके, याद रखेंगे। फाओ ने 2016 को अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष और 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में मनाने के लिए भारतीय प्रस्ताव का समर्थन किया था। तो ये दोनों आप याद रखेंगे क्योंकि भारत के प्रस्ताव से इन्हें मंजूर किया गया था, तो एग्जाम में पूछने के चांसेस बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा प्रोजेक्ट स्वदेश का संबंध किस क्षेत्र से है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, न्यूरोलॉजिकल विकारों का प्रबंधन, न्यूरोलॉजिकल जो बीमारियां होती हैं उनके मैनेजमेंट से। हाल ही में जैव प्रौद्योगिकी विभाग राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र ने न्यूरोलॉजिकल विकारों के प्रबंधन के लिए प्रोजेक्ट स्वदेश का विकास किया है। यह दुनिया की पहली multi modal brain imaging data और एनालिटिक्स पहल है। यह पहला बड़े पैमाने का multi modal neuro imaging database है जिसे विशेष रूप से भारतीयवादी के लिए डिजाइन, भारतीयों के लिए डिजाइन किया गया है। इस परियोजना का उद्देश्य मल्टी मॉडल न्यूरो इमेजिंग और न्यूरोसाइकोलॉजिकल मूल्यांकन के माध्यम से उत्पन्न न्यूरो इमेजिंग डाटा को एकीकृत करना है। प्रोजेक्ट स्वदेश क्या है? तो याद रखिएगा, इस बड़े डाटा आर्किटेक्चर का प्रस्ताव करता है किसका? छह मॉड्यूल मॉड्यूलों का विश्लेषण करता है। कौन कौन से हैं? न्यूरो डीजेनरेटिव, इसमें कौन कौन से आएंगे? तो इसमें अल्जाइमर रोग और पार्किंसन रोग आएगा, तो दो ये हो गए। न्यूरो साइकेट्रिक सीजोफ्रेनिया और बाइपोलर डिसऑर्डर, इसमें ये दो हो गए। न्यूरो डेवलपमेंट, इसमें आएंगे मिर्गी और ऑटिज्म। ऑटिज्म आपको पता है जीरो से लेकर छः वर्ष की उम्र के बच्चों को होता है और ये मतलब बहुत ही ऐसी बीमारी जिसमें बच्चे का किसी चीज़ पर नियंत्रण नहीं होता है, है ना, मस्तिष्क के माध्यम से। कोविड नाइन्टीन से संबंधित अन्य विकारों और स्वास्थ्य विषय, तो ये छः मॉड्यूल हो गए हैं, आप इन्हें ध्यान रखिएगा। हाल ही में system for air quality and weather forecast and research SAFAR ने किन चार भारतीय शहरों का दिवाली के बाद वायु प्रदूषण का अध्ययन किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सी, दिल्ली, अहमदाबाद, पुणे और मुंबई में यह अध्ययन किया गया है। हाल ही में system of air quality and weather forecast and research SAFAR ने चार भारतीय शहरों दिल्ली, मुंबई, पुणे और अहमदाबाद में दिवाली के बाद वायु प्रदूषण का अध्ययन किया। सफर यह मेट्रोपॉलिटन सिटी की वायु गुणवत्ता को मापने के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक राष्ट्रीय पहल है। इसके अंतर्गत समग्र प्रदूषण स्तर और स्थान विशिष्ट वायु गुणवत्ता को मापा जाता है। यह प्रणाली स्वदेशी रूप से Indian Institute of Tropical Meteorology Pune द्वारा विकसित की गई है और इसे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा संचालित किया जाता है।
यह दिल्ली में परिचालित भारत की पहली वायु गुणवत्ता पूर्व चेतावनी प्रणाली का हिस्सा है। यह तापमान, वर्षा, आर्द्रता, हवा की गति और हवा की दिशा, अल्ट्रावायलेट विकिरण और सौर विकिरण जैसे मौसम मापदंडों की निगरानी करने में सक्षम है। निगरानी में शामिल वायु प्रदूषक है P M two point five, P M ten, ozone, carbon monoxide, nitrogen oxide, sulphur dioxide, xylene और मरकरी, बेंजीन और टाइलिन। ये सभी किसमें आते हैं? वायु प्रदूषण की निगरानी में इन्हें मापा जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा शब्द म्यूटेशन का अर्थ होता है। जब कोई वायरस म्यूटेट होता है तो वह हमेशा अपना एक क्लोन बनाता है, नया क्लोन। नई म्यूटेशन वाले वायरस को कभी-कभी वेरिएंट कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सी, ए और बी दोनों ही सही हैं म्यूटेशन को डिफाइन करने के लिए। वायरल अनुवांशिक अनुक्रम में कोई भी परिवर्तन म्यूटेशन के रूप में जाना जाता है। जब कोई वायरस अपनी प्रतिलिपि या बना, प्रतिलिपि बनाता है तो वह हमेशा अपने सटीक प्रतिलिपि नहीं बनाता, सेम वैसे ही कॉपी नहीं करता, उसमें कुछ ना कुछ क्या आते हैं, चेंजेस आते हैं, तो उसे ही क्या कहा जाता है, म्यूटेशन कहा जाता है। अर्थात यह है कि समय के साथ वायरस अपने अनुवांशिक अनुक्रम के संदर्भ में थोड़ा परिवर्तन शुरू कर सकता है। नए म्यूटेशन वाले वायरस को कभी-कभी वेरिएंट कहा जाता है। वेरिएंट एक या कई म्यूटेशन से भिन्न हो सकते हैं। जब एक नए वेरिएंट में मूल वायरस से अलग-अलग कार्यात्मक गुण होते हैं और ये आबादी में आ जाते हैं तो इसे कभी-कभी वायरस के नए स्ट्रेन के तौर पर जाना जाता है। ओके, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रही शांता कुमार समिति, जिसका गठन 2015 में हुआ था, के द्वारा अपनी रिपोर्ट में किसानों को एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस का कितने प्रतिशत प्राप्त हो सकने की बात कही थी। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा डी, शांता कुमार समिति ने 6% प्राप्त करने की बात कही थी। हाल ही में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि एमएसपी पर फसलों की खरीदी 2014 की तुलना में अब दुगनी हो गई है। तो क्या होता है न्यूनतम समर्थन मूल्य? यह वह दर है जिस पर सरकार किसानों से फसल खरीदती है। यह उत्पादन लागत के कम से कम 1.5 गुना की गणना पर आधारित होती है। कृषि लागत और मूल्य आयोग 22 अनिवार्य फसलों के लिए एमएसपी और गन्ने के लिए उचित और लाभकारी मूल्य की सिफारिश करता है। केंद्र सरकार के आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति एमएसपी के स्तर और सीएसीपी द्वारा की गई अन्य सिफारिशों पर अंतिम निर्णय लेती है। वर्ष 2015 में भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के पुनर्गठन का सुझाव देने के लिए शांता कुमार समिति का गठन किया गया था। अपनी रिपोर्ट में शांता कुमार समिति के द्वारा यह कहा गया था कि किसानों को एमएसपी का केवल 6% ही प्राप्त हो सका है। इसका सीधा अर्थ यह है कि देश के 94% किसानों को एमएसपी का लाभ नहीं मिल पाया है। सीएसीपी ने खरीफ विवरण सपत्र 2018-19 के लिए अपनी मूल्य नीति रिपोर्ट प्रकाशित की है। इसमें किसानों को एमएसपी पर बेचने का अधिकार प्रदान करने वाला एक कानून बनाने का सुझाव भी दिया था। नेक्स्ट है, हाल ही में ट्विटर के नए सीईओ के रूप में किसने जैक डॉर्सी का स्थान लिया है? तो राइट आंसर होगा बी, पराग अग्रवाल। पराग अग्रवाल बन गए अब सीईओ ट्विटर के। हाल ही में ट्विटर के सह संस्थापक जैक डॉर्सी ने कंपनी के मुख्य कार्यकारी पद से इस्तीफा दे दिया है। वर्तमान में मुख्य कार्यकारी अधिकारी पराग अग्रवाल जैक डॉर्सी का स्थान लेंगे। पराग अग्रवाल 10 वर्षों से अधिक समय से कंपनी के साथ हैं और 2017 से सीटीओ चीफ टेक्निकल ऑफिसर के रूप में कार्य कर रहे हैं। जैक डॉर्सी भुगतान फर्म स्क्वायर के मुख्य कार्यकारी के रूप में कार्यरत हैं। वर्ष 2006 में ट्विटर को Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone और इवान विलियम्स द्वारा डिजाइन किया गया था। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहा जल जीवन मिशन से संबंधित गलत कथन का चयन करें। जल जीवन मिशन में प्रत्येक ग्रामीण परिवार को प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 55 लीटर पानी की आपूर्ति की परिकल्पना की गई थी, तो ये राइट है। यह मिशन पानी के प्रति उत्तरदायी सामूहिक दृष्टिकोण पर आधारित है, ये भी सही है। इसके तहत प्रमुख घटक के तौर पर व्यापक सूचना, शिक्षा और संचार शामिल है, राइट है। इस मिशन के तहत कुल आवंटन लगभग 6 लाख करोड़ से अधिक है, तो ये गलत है ना, 3 लाख करोड़ से अधिक का आवंटन किया गया था। देख लेते हैं, हाल ही में जल जीवन मिशन कठोर सर्दी के महीनों के दौरान लद्दाख के दूर दराज के इलाकों में जीवन को आसान बना रहा है, इसलिए यह चर्चा में है। सर्दियों के महीनों के दौरान पीने योग्य पानी, सुरक्षित पेयजल एक चुनौती थी, क्योंकि इन महीनों में जल स्रोत जम जाते हैं। कहाँ पर? लद्दाख में। लद्दाख, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, इन क्षेत्रों में पीने के पानी के स्रोत क्या होते हैं? जम जाते हैं। जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन के तहत प्रत्येक ग्रामीण परिवार को प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 55 लीटर पानी की आपूर्ति की परिकल्पना की गई है। यह मिशन पानी के प्रति सामुदायिक दृष्टिकोण पर आधारित है। इसके तहत प्रमुख घटक के तौर पर व्यापक सूचना, शिक्षा और संचार शामिल है। वर्ष 2024 तक इसे कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से प्राप्त किया जाएगा। जेजेएम जल जीवन मिशन स्थानीय स्तर पर पानी की एकीकृत मांग और आपूर्ति के पक्ष के प्रबंधन पर केंद्रित है। केंद्र और राज्यों के बीच वित्त पोषण के बंटवारे का पैटर्न हिमालय और उत्तर पूर्वी राज्यों में नब्बे अनुपात दस है, मतलब नब्बे प्रतिशत केंद्र सरकार खर्च करेगी, दस प्रतिशत राज्य सरकारें करेंगी। अन्य राज्यों के लिए यह फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है और केंद्र शासित जो प्रदेश है हमारे आठ, उनके लिए हंड्रेड परसेंट फंड केंद्र सरकार ही देगी। इसके लिए कुल आवंटन लगभग रुपए तीन लाख करोड़ से अधिक का किया गया है।
हाल ही में गांधी जी से संबंधित किस आश्रम के पुनः विकास परियोजना पर राज्य सरकार के साथ असंतोष जताते हुए आश्रम के तीन निवासियों ने जिले के कलेक्टर को पत्र लिखा है? तो राइट आंसर होगा गुजरात। गुजरात के जो आश्रम है आपका कौन सा? साबरमती। हाल ही में साबरमती आश्रम पुनर्विकास परियोजना पर गुजरात सरकार के साथ असंतोष जताते हुए आश्रम के तीन निवासियों ने अहमदाबाद कलेक्टर को पत्र लिखा है। गांधी जी के पहले दो आश्रम की स्थापना दक्षिण अफ्रीका में हुई, जहां वे अठारह सौ तिरानवे से 1914 तक रहे। फिनिक्स सेटलमेंट ये 1904 में दक्षिण अफ्रीका के क्वाजुलु नटाल में स्थापित किया गया था। फिर टॉलस्टॉय फार्म 1910 में जोहान्सबर्ग के पास स्थापित किया गया था। 1915 में गांधी जी भारत लौटने के बाद दो आश्रमों की स्थापना की गई। साबरमती आश्रम 1915 अहमदाबाद गुजरात, सेवाग्राम आश्रम 1936 वर्धा महाराष्ट्र में है। हाल ही में निम्न में से किस पड़ोसी देश में एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति नजरुल इस्लाम ऋतु को मेयर के रूप में चुना गया है? तो राइट आंसर होगा बांग्लादेश। बांग्लादेश इस सिल में बहुत ही प्रगतिशील देश है। हाल ही में बांग्लादेश में एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति नजरुल इस्लाम ऋतु को मेयर के तौर पर चुना गया है। वह बांग्लादेश के संघ परिषद चुनावों में अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाली पहली ट्रांसजेंडर है। वर्ष 2014 में बांग्लादेश सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय को मान्यता दी थी। उन्हें वोट देने और चुनाव लड़ने का अधिकार भी बांग्लादेश में दिया गया है। बांग्लादेश सरकार देश में 7000 से अधिक ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को मासिक भत्ता भी देती है। बांग्लादेश सरकार ने अपने बजट 2021 में ट्रांसजेंडर समुदाय को रोजगार देने वाली कंपनियों को प्रोत्साहन देने की घोषणा भी की है। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा current Affairs. अब हम देखेंगे हमारे daily point to point section. प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। ग्रेन्स ऑफ स्टारडस्ट बुक के लेखक कौन है? तो विस्मय मोहन लाल हैं। विश्व खाद्य संगठन का मुख्यालय आपको मिलेगा रोम, इटली में। वर्ष 2021 में ब्रिक्स देशों की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो भारत करेगा। ग्लोबल टीचर प्राइज जीतने वाले पहले भारतीय रंजीत सिंह डिसाले हैं। पापुआ न्यूगिनी के पहले प्रधानमंत्री कौन बने? माइकल सोमेरो बने हैं। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मनीला, फिलीपींस में है। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 29 अप्रैल को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस 1 मई को मनाया जाता है। विश्व टूना मछली दिवस 2 मई को मनाया जाता है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई को मनाया जाता है। विश्व अस्थमा दिवस 4 मई को मनाया जाता है। विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को मनाया जाता है, रेड क्रॉस संस्थान की स्थापना दिवस के रूप में। तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया सर्वेश गढ़वाल और अमित बिष्ट को।
आईएसएसएफ प्रेसिडेंट कप के उद्घाटन में मनु भाकर ने किसके साथ 10 मीटर एयर पिस्टल में मिश्रित टीम स्वर्ण पदक जीता है? तो जावेद फोरोरी के साथ, ठीक है, फोरोफी के साथ। संयुक्त राष्ट्र के कृषि और खाद्य संगठन सम्मेलन में भाग लेने के लिए किस राज्य को आमंत्रित किया गया था? तेलंगाना को। जन सेवक योजना और जन स्पंदन योजना का संबंध किस राज्य से? कर्नाटका राज्य से है। अमेरिकी राज्य जॉर्जिया ने किस भारतीय भाषा को राज्योत्सव के दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो कन्नड़ भाषा को। कौन सा देश हरित परियोजनाओं के लिए वित्त पोषण के लिए विश्व बैंक को ग्रीन इंडिया ग्रीन गारंटी प्रदान करने जा रहा है? तो यूनाइटेड किंगडम। विश्व सुनामी दिवस जागरूकता कब मनाते हैं? तो 5 नवंबर को। नेक्स्ट है, ग्लासगो ग्लेशियर किस क्षेत्र में स्थित है? तो ये है अंटार्कटिका क्षेत्र में। किस राज्य के सीएम ने मॉडर्न इंडिया पुस्तक को लॉन्च किया? हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर हैं यहाँ के मुख्यमंत्री, इन्होंने ही इस बुक को लॉन्च किया है। ड्वेन ब्रावो ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की, वह किस देश से हैं? तो ये वेस्ट इंडीज के क्रिकेट खिलाड़ी हैं ड्वेन ब्रावो। विश्व का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह किस देश ने लॉन्च किया है? तो चाइना ने किया है। बिग बैश लीग के लिए साइन अप करने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर बने हैं कौन? उन्मुक्त चंद। पुरुषों की बॉक्सिंग चैंपियनशिप में विश्व चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले सातवें भारतीय कौन बन गए? तो ये बन गए हैं Akash Kumar. One global Vietnam शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की? फ्रांस ने की है। दिवाली को किस देश की संसद ने राष्ट्रीय अवकाश घोषित करने के लिए विधेयक पेश किया? अमेरिका। भारत के किस मिशन को Guinness book of world record में शामिल किया गया? राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन को। आईएमएफ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? हर्षवंती बिष्ट बनी है। चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो पेट्रा फियाला बने हैं। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष विवेक जौहरी बने हैं। भारत पाक युद्ध दो उन्नीस सौ इक्कीस पर पुस्तक किसने जारी की? तो ये हमारे army chief M M Naravane ने जारी की है। देश के पहले निजी तौर पर विकसित क्रायोजेनिक एक रॉकेट का परीक्षण किसने किया? धवन वन है इस रॉकेट का नाम, तो ये आप याद रखें, पहला निजी रॉकेट है ये। संयुक्त राष्ट्र महासभा के हालिया प्रस्ताव के अनुसार बांग्लादेश और नेपाल की नई श्रेणी क्या है? तो ये अब बन गए विकासशील देश बांग्लादेश और नेपाल। रेटिंग एजेंसी मूडीज के अनुसार 2022 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितनी बताई गई? तो 9.3%। एनसीसी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस हाल ही में मनाया है? 73वीं स्थापना दिवस मनाई है इन्होंने। काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? तेलंगाना में। पद्मनाभ स्वामी मंदिर किस राज्य में स्थित है? केरल में। अंकोर वाट मंदिर किस राज्य में स्थित है? कंबोडिया में। और ये भगवान विष्णु का मंदिर है, याद रखिएगा, सबसे बड़ा मंदिर है विश्व का ये।
वर्तमान में देश में कुल कितने यूनेस्को साइट्स हैं? तो टोटल चालीस हैं। चालीसवां यूनेस्को साइट्स बना कौन सा? हड़प्पा, गुजरात। खजुराहो के मंदिर ये मध्य प्रदेश में स्थित है, खजुराहो में। ओके, चंदेल वंश के राजाओं ने इन्हें बनवाया था और ये यूनेस्को की लिस्ट में भी शामिल हुए हैं 1986 में। कामाख्या देवी का मंदिर ये असम में है। सबरीमाला का मंदिर ये केरल में है। सूर्य का कोणार्क का सूर्य मंदिर ओडिशा में है, इसे ब्लैक पेगोडा भी कहा जाता है। विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक में है। कैलाश मंदिर महाराष्ट्र में गुफाओं को काट कर बनाया गया, राष्ट्रकुल जो वंश था उनके द्वारा, राष्ट्रकूट वंश के द्वारा। वरदेश्वर मंदिर तमिलनाडु में है। विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस दो अप्रैल को मनाया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का हमारा point to point section. I hope आपको पसंद आया होगा। आवाज़ को आप अवॉइड कीजिए क्योंकि तबीयत खराब होने की वजह से ठीक नहीं है। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको बहुत ही जल्द हम दो, तीन और चार नव दिसंबर का जो वीडियो है ये भी आज ही अपलोड हो जाएगा और फिर इसके बाद पाँच और छः दिसंबर का जो वीडियो है ये आपको इवनिंग तक मिल जाएगा। फिर कल से हमारा current affairs day wise continue हो जाएगा। Okay friends, thanks for watching and take care.